अगर हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो अभी करें और उसके साथ नोटिफिकेशन बेल पर भी आप एक पर टैप कर दीजिए ताकि जभी में वीडियो सब्लोड करता हो तो आपको नोटिफाइब होता जाएगा वाट्ट गाइस कैसे है आप सभी वेलकम बैक तो अनगर वीडियो वह बहुत लग पूछते है कि के नॉन केमरा का लेना है या फिर निकॉन का लेना है तो थो निकॉन वार्स निकॉन ये तो बहुत डेर सालों से डिवेट चल रहा है कि काउन सा अच्छा वाला है तेकि यह ह ज्यादा एक्चलि इमेज क्वालिटी काउन सा है और क्वाला है या फिर निकॉन में इस्ट करना है तो अगर आप हमारे चनल पर नहया है तो सब्सक्राइब करना ना भूले हिट यह लाइक बटन ऐसे वीडियो सा अगर आप देखना चाहते है तो शेयर करेंगे तो जरू वर्सस निकॉन में हम यह जानेंगे कि आपका एक्चुलि रिक्वायर्मेंट क्या है देखिए सबसे पहले आप अपने रिक्वायर्मेंट को डिसाइड करना है आपको कि फार एक्जमपल ज्यादा से ज्यादा किड्स का पिक्चर्स लेते है या फिर आप लैंड्सकेप का पिक्चर्स लेते है या फिर आप दोनों वीडियो आएस वेल अजबिटर्स पिक्चर्स करते है या फिर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते है सिर्फ वीडियो निकालने के लिए तो ऐसे आप डियर्मीन कीजिए क्लारिटी बनाई एक अपने mind में कि आपको क्या करना है अगर ऐसे ही जनरली अगर हम बात करते हैं अपने फ्रेंड से तो बोलते हैं एक best all-rounder suggest करना है तो best all-rounder ऐसे नहीं होता है कि हाँ मैंने कह दिया कि Canon का एक 1300D ले लो बस इसमें सारा अच्छा आजाता है ऐसा नहीं तो सबसे पहले आपको clearly decide कीजिए कि majority ज्यादा से ज्यादा आप इस camera से pictures निकालते है या फिर video बनाते है तो first आपने भी decide कर लिया है कि आपको सिर्फ pictures निकालना है कैसे भी pictures हो कैसे भी images हो अपने घर का हो या फिर बाहर का हो landscape का हो travel कर रहे है आप ऐसे वाले pictures ले रहे है या फिर आप even कोई wedding का ले रहे है pictures तो pictures और images अगर ये वाला आप ज्यादा से ज्यादा majority of the time करते है तो I would suggest you invest in a Nikon camera जी हाँ अब याप सोच रहेंगे अरे भाई Canon में तो बहुत सारा अच्छा आता है Canon में भी बहुत सारा अच्छा image quality आता है image का picture जो color science कहते है color science यानी जैसे हम click करते है तो picture में colors कैसा दिखता है उसको color science कहते है अलग-अलग cameras अलग-अलग different brands अलग-अलग color science रहता है क्योंकि वो software algorithm वैसे लिखे रहते है image sensor में जो software लिखे रहते है जैसे उनको चाहिए for example अभी Canon वाले decide करते है कि green color वाला ऐसा दिखना चाहिए क्योंकि green color का palette अगर आप link है तो starting from lightest green to darkest green अगर आप अपने घर के लिए paint बनाने के लिए जाते है catalog पूछते है colors का तो तब वो दिखाते हैं आलग-अलग variations in colors वैसा ही इस color science में भी ऐसा ही होता है cameras अगर आप ले रहे हैं तो वैसे वो decide करके अगर green हमारे camera में से आ रहा है color तो ऐसा ही green दिखना चाहिए करके वो decide करके उनके जो भी processing जो भी algorithm रहता है उसमें वैसे software लिखे रहता है तो इसके वज़ा से कहीं लोगों को Nikon में जो color दिखता है वो आच्छा लगता है कहीं लोगों को Canon में जो color दिखता है वो वह आच्छा लगता है मेरे recommendation पूछेंगे तो अगर आप images, सिर्फ images capture करना चाहते है और sharp images चाहिए every single time तो आप Nikon में बेहिचग invest कीजिएगा ओके तेन Canon कैसा है फिर image quality में see Canon मैं अगर prefer करूँ तो if you are looking for an all-rounder देखे भी videos भी निकालते हैं आप कहीं बार और उसके साथ आप images भी click करना चाहते है और एक अच्छा image quality भी चाहिए अगर तो straightforward मैं कहर रहा हूँ then you can pick a Canon अभी features, buttons ये सारे चीज़ तो budget के ओपर depend करता है अगर आपका budget 1 lakh रुपीज है तो Canon का 6D Mark II आप देख सकते है 7D Mark II आप देख सकते है वो तो एक full frame है उसमें एक APS-C का camera है अलग-अलग ऐसे models देखते है अगर आपका budget starting buyer है 20-25,000 रुपीज में invest करना जाते है तो Nikon हो या Canon का हो लग-भग similar features मिलता है लेकिन Nikon में एक बहुत बड़ा disadvantage ये है कि इसमें आपको बिल्कुल जो screen है वो flip का screen ऐसे budget में बिल्कुल नहीं मिलता है very-very disappointing thing तो सिर्फ आप एक fixed screen पर depend होना पड़ता है तो इसके वज़े से क्या होता है कहीं सारे situation में मान लिज़े अगर मैं ऐसे pictures ले रहा हूँ तो इस LCD screen को ज़्यादा से ज़्यादा use करता हूँ क्या होगा आपको कुछ भी flexibility नहीं रहेगा तो इसके वज़े से आप एक fixed जो LCD screen है उसके ओपर ही depend करके आपको अलग-अलग angles से try करने के लिए अच्छी तरह से नहीं मिलेगा तो ये वाल एक थोड़ा disadvantage मैं कह सकता हूँ अगर वहीं आप Canon का लेंगे तो even budget prices में भी flip out screen ऐसे आता है तो ऐसे screen देकर आप कहीं भी side में ऐसे घुमा सकते हैं अलग-अलग ऐसे directions पर pictures capture कर सकते हैं देखे मैं अगर ऐसे रखता हूँ तो भी मुझे screen पर दिखाए देगा कि कैसे image आने वाला है तो ऐसे advantage बहुत सारा है Canon cameras में तो इसके वज़ा से मैं आपको clearly बताऊंगा कि पहले आप decide कीजिए कि आपना budget क्या है and आप क्या करना चाहते है आपने camera से तो उसके basis पर जाकर आप invest कीजिएगा और उसके basis पर आप models को choice कीजिएगा तो इसमें और difference क्या हो सकता है Nikon versus Canon में lens variations क्या है देखिए Canon and Nikon have been for ages बहुत सारे सालों से वो है आप Canon लिजिए आप फिर Nikon में invest कीजिएगा lenses तो आपको आच्छी तरह से मिलेंगे ही तो lenses के related आप worry मत कीजिए आप देखिए कि ज्यादा आप videos बनाते है या फिर images capture करते है एक Nikon में advantage यह है कि इनका जो image quality रहता है आप कोई भी model लिजे अलमस्ट Nikon का उनका जो image quality रहता है बहुत ही बहुत ही अच्छा रहता है because of the fact that वो image sensor and along with the lens आप जो भी रखेंगे वो आपको बहतरीन image quality जरूर देगा तो ऐसे sync अच्छा होता है Nikon cameras और उनका lenses वैसे ही Canon में भी होता है लेकिन थोड़ा Canon का जो software algorithm है थोड़ा software side मैं खाऊंगा थोड़ा images अगर आप zoom करके देखेंगे तो मैंने ऐसे मेरे professional camera में बहुत सारा variations देखा हूं Canon versus Nikon में तो इसके वज़े से मैं आपको एक clearly decision दे रहा हूं ऐसा नहीं कि मुझे favor है एक Nikon से या फिर कोई Canon brand से ऐसा कुछ नहीं पहुत सारे अलग-अलग brands भी use किया हूं लेकिन आज का topic क्योंकि मैंने Canon versus Nikon का choice किया है तो इन दोन में से देखे जैसे कि मैंने कहा Nikon का image quality usually very sharp रहता है as compared to Canon then Nikon में problem क्या है कि अगर आप videos लेना चाहते है Nikon camera से तो आप बहुत ही disappointment में रहेंगे क्योंकि इसका जो video quality है वो बहुत ही अच्छा है आप कहीं बार कह सकते है better than the Canon's video quality जो bitrate रहता है and even जैसे videos जो quality जो picture आता है वो बहुत ही अच्छा दिखता है Nikon में लेकिन इनका एक बहुत बड़ा problem है आज तक वो कौन सा भी model में solve नहीं कर पाये है वो है कि इनका autofocus Canon का autofocus आप compare करेंगे Nikon से तो Canon देखे Canon यहाँ पर है level and Nikon का level यहाँ पर है तो यह वाला एक बहुत ही difference है autofocusing system में वो भी video में not in image quality image quality में देखे सिर्फ अगर आप pictures capture कर रहे तो दोनों लगबर्ग आपको autofocusing system बहुत ही बढ़िया है and it all depends on कि आपका budget and console model choice कर रहे है थोड़ा यहाँ बहाँ थोड़ा better होगा कुछ Nikon में कुछ Canon में आपको better मिल सकता है autofocusing system but other than that in general अगर आप videos ले रहे है तो autofocusing system कुछ भी अच्छा नहीं थोड़ा भी अच्छा नहीं Nikon में Canon में उसका opposite है बहुत ही बहुत ही बढ़िया जो dual pixel system उन्होंने बनाया है वो आज तक उसको किसी ने भी beat नहीं कर पाया है हाला कि थोड़ा close आया है Sony हो या फिर Panasonic का हो वो सारे थोड़ा वहाँ तक level तक पहुँचे है लेकिन बिल्कुल इसको beat नहीं कर पाया है Canon system को तो इसके वज़े से I would recommend if you are looking to buy a camera for video purpose then आपको choice करना है Canon का अगर आप image quality या फिर image सिर्फ pictures निकालने के लिए देख रहे है तो I would pick the Nikon one तो ये brief वीडियो बहुत सारे लंबा हो सकता है अगर मैं features के बारे में बात करूँ तो अगर आप वैसे भी चाहते है वीडियो तो like कीजिए और बताए हमें comment section में की काउन सा वीडियो आप देखना चाहते है तो buy Nikon अगर आप overall all rounder देखना चाहते है और सिर्फ वीडियो भी निकालना चाहते है इन दोनों में से आपको choice करना है Canon system का तो hopefully ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर है तो like करना ना भूले share करके subscribe कीजिए चले दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए take care everyone बाई बाई